गोर से देखिये, ये भी किसी का भाई है, किसी का बेटा है, किसी का नूरे नजर लखते जिगर है मिस्टर विजय कुए, आपकी गवाही इस आदमी को फांसी के तक्ते पर चड़ा सकती है सिर्फ आप ही वो चश्मदीद कवाह हो, जिसने सब कुछ अपनी आँखों से देखा है मैं पूछता हूँ क्या देखा आपने लाश खसीटते हुए, तो फिर खसीटने वाला जुका हुआ होगा लाश के उपर आखिर देखा क्या आपने उसकी पीट, उसकी कमर, या फिर उसकी सूरत मैं कहता हूँ आपने कुछ नहीं देखा, आप जूट बोलते हैं अगर आपने किसी को लाश खसीटते हुए देखा, तो आप चिलाय क्यों नहीं शोर क्यों नहीं भचाया, कातिल को पकड़ा क्यों नहीं मिस्टर विजय कमार, अगर जो कुछ भी आपने कहा वो सच है तो इस इनसान को सजा मौत मिलना इंसाफ होगा लेकिन अगर ये घलत और इस घलती का इकरार आपने अदालत के सामने नहीं किया तो ये खून होगा, ये खून आपके सिर होगा इसके जिम्मेदार आप होंगे, आप खूनी होंगे, मिस्टर विजय कमार, आप खूनी होंगे इस गीता पर हाथ रखकर कसम खाईए उस राज जिसे लाश कसीटते में देखा, क्या ये वही आदमी है एक किताब नहीं, भगवान है, भगवान का रूप है इसे अपने हाथों में लेकर, अपने सीने से लगाकर कसम खाईए क्या ये वही आदमी है जिसे उस राज अपने मोटर की रोश्टी में देखा था आप चुप क्यों होते हैं, कुछ बोलते हैं क्यों नहीं आपने जूट बोला, जूटी गवाही दी थी मिस्टर विजय कुमार, अगर इस इंसान के साथ नाइंसा भी हुई तो खुदरत आप से बहुत बड़ाई दखान लेगी मिस्टर विजय कुमार, आपकी माँ बेमारत बहुत सखत भी है इस कुना की सजा आपकी माँ की मौद भी हो सकती है आपकी माँ की मुझ भी हो सकती है